आपको डर नहीं लगा कि आप जाकर के अगर वीडियो बनाएंगे और दुले से ये बाते कहेंगे तो आपके साथ भी ऐसा सुलूक किया जाए आप पूरे कॉन्फिटेंस कैसे था खाने का तो नहीं लेकिन हम नाचनेक मन जरूर कर रहा है अब हम क्या जाएंगे अभी अपन अभी हम भागलपूर में हैं और इस रास्ते से हम घुजर रहे तो हमारी मुलाकात एक सक्से हो गई जो इन दिनों बहुत ज्यादा वाइरल है और उनका वीडियो भी सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वाइरल हो रहा है हालकि जितने भी न्यूस चैनल है उनके वीडियो तो आप कैसे यह क्यां चले。 यह सबसे पहले मितलब कि सादी होरी थी दो दोस्त लोग होता है कि चलो और याज यहां फ़लना जया गहर पर जो भाइज भाती मोद चलो शाधी बहुत यहां हो राए बना हुज नहीं रोटी बिलने का लिता है ऑगले दो फिख हम उसले बहुत शाधी कोלאी पता है एक लोट फिख तो शारा कि गर सबसे पहला बात है कि यह जो बरतन दुलवाने वाला था जो वीडियो हम भी देखे कहीं से मतलब आया था तो ऐसा नहीं होना चाहिए कहीं हो चाहे बिहार हो जारकंड हो यूपी हो मद्यपर्देश हो आंद्यपर्देश हो कहीं पर भी ऐसी घटना हो रही है तो वहां पर नहीं होना चाहिए ऐसा चाहे बिहार में हो चाहे यूपी में हो इस घटना का मैं निंदा करता हूं और आपको डर नहीं लगा कि आप जाकर कि अगर वीडियो बनाएंगे और दुले से बाते कहेंगे तो आपके साथ भी ऐसा सुलूक किया जाए आप पूरे क्या से थे अब मुल्व मुद्दा पर आते हैं सबसे पहले वीडियो था वह श्युव्टेट वीडियो था आपको पता देता हूं कि वह जो भाया है उनका नाम है अतूल भईया वह बनारी में रहते हैं उनका और हम एक्षुली ठीटर आर्टिस्ट है एक्टिंग करते हैं मे तो यह बात आपने पहले भी कह चुके हैं कि इसक्रिप्टेट वीडियो था हाँ एक दू चैनल वाले आए थे आपके चैनल के भी माध्यम से कह रहे हैं कि यह वीडियो जो था यह तो वहां पर सारा चीज था चुकि वह भी एक कलाकार है जिनकी साधी में गया भाईया भी जो एकदम कला का रहे हैं उनका नाम अतूल है वो बरारिम रहते हैं और हम भी जो हैं साथ में ही करते थे थेटर एक्टिंग वगरा अब देख सकते हैं कि यह जो यह है यह स्क्रिप्टेट वीडियो था उसने दिन से हम समझ रहे थे कि यह अचानक से गए हैं और इसा कि अभी हम इस रास्ते से घुज़े रहे थे आप देख सकते हैं यहां पर भी बारात जा रही है तो हम सोचे कि क्या पता यह फिर से चले क् आखर कुछ प्रेंक रेंक का कुछ वैसा सिस्टम हुआ तो अब करने मं क्या जाता है करिये लिंक्या भाइशा ही नहीं बोल रहा है आपको कैसा फिलो रहा है आप तो बहुत जादा वायरल हो गये हैं वैरल होगे ऐसा अच्छा लगता है दस वादमी लोग आते हैं भाई मतलब कुछ-कुछ थोड़ा बहुत ऐसा लग रहा था क्योंकि कॉंटेंट एकदम हटके था और उसमें क्या था कि मेरे 3-4 वीडियो पहले भी थोड़ा हो चुका है तो इतना ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं था लेकिन बड़ा बड़ा चैनल वगरा परमोट किया इस्टागराम का और सुभांकर मिश्रा वगरा लोग भी किये तो आगे आपकर क्या प्लैन है आगे यही प्लैनिंग है कि आईसा ऐसा वीडियो जो है आते रहेगा पूरा यानि कि जनता को बेवकूफ बनाते रहना है कि य शुआ कि यह इसा होना चाहिए कि अगर आप कही पे जाते हैं तो मतलब उनको दे गना चाहिए खाने क्ले आपको से निकाल जाएं कि कोई एगर खाना खाने आ रहा तो खाने में क्या दिख्कत रहे और उतना तो प्ले खोज में फेका जाता है जितना आदमी लोग खाते न यही है और जो लोग भी हम यह कहना चाहिए आपके चैनल के माध्याम से जो घटना मध्यपर्देश में हुई उसमें क्या है कि ऐसा नहीं होना चाहिए और भगवान उस परिवार को सत्वुध्धी दे कि आगेस वह साने के कोई विवासा ना करें तो यहीं बोलेंगे बिल्कुल हमारे साथ अभी मेरा नाम आलोग राज है और मेरा इंस्टा आइडी भी एक्ठो है अलोग यादव 420 करके यह हमारे चैनल के माध्याम से पचार कर रहें अपने इंस्टा आइडी का और यह आलोग राज जी हमारे साथ है अभी आप बात किये कि इनका यह भी कहना है कि जो मध्यपूरा में जो मध्यप्रदेश में जो घटना होई थी ना कि वहां के कुछ स्टूडेंट्स वापे कहेते और उनसे बटन दोलवाया गया था तो यहां पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था हाला कि यह स्क्रिप्टेड वीडियो था लेकिन ऐस इसा होना चाहिए कि में दिल खुले रखो लाकार धिवाला जो है वह दिखता है तो अच्छा लगता है नैचुरल एक्टिंग थी उसमें और नेचुरेल अब्लेकिंग काही अभी दौर है कि हमको भी लगता है कोई डारेक्टर हमको क्या बोले हुआ था